Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, REET का एग्ज़ाम आपका हो चुका है। चार पारियों में आपका एग्ज़ाम लिया गया था। बहुत ही अच्छे तरीके से शांतिपूर्वक जो है वो एग्ज़ाम हो चुका है। ठीक है, तो बच्चों ने बहुत ही मेहनत की थी। हमारे साथ में क्वेश्चन आंसर सीरीज़ को आप लोगों ने लर्न किया, बार-बार उनको रिवाइज़ किया, test दिए, यूनिट test भी मैंने जो है वो आपके सभी ले लिए थे, जितने भी एसएसटी में आपके हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी के पूछे गए थे। इसके अलावा भी psychology भी मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको कंसेप्ट क्लियर कराए। एसएसटी की शिक्षण विधियाँ भी आप लोगों को बहुत सारी जो हैं वो करवाई थी। तो कुल मिला के आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत बढ़िया रहा। जैसा कि हमने पता किया है बच्चों से, तो देखिए rajasthan अध्ययन की जो बुक हमने बताई थी, जिसके क्वेश्चन आंसर आपको प्रोवाइड कराए गए थे, तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि एक भी क्वेश्चन जो है उनमें से बाहर नहीं गया था। ये वही बच्चों का कहना है जिन बच्चों ने क्वेश्चन आंसर सीरीज़ को बहुत अच्छे से लर्न कर लिया था। ठीक है, तो देखिए उन बच्चों का तो यहाँ तक कहना है कि हम 90 मार्क्स के लिए नहीं बल्कि हम बहुत अच्छे मार्क्स गेन करना चाहते थे। हालांकि 90 मार्क्स वाला जो है वह पास होगा यहाँ पर, और जो आपका थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम होगा उसके लिए वह पात्र हो जाएगा। लेकिन जो भी तैयारी आपने बहुत अच्छे तरीके से मेरी बातों को मानकर 130 प्लस मार्क्स लाने के लिए अभी की है, इसका बेनिफिट आपको मेन एग्ज़ाम में ज़रूर मिलेगा। ये मानिए, जिन नोट्स को आपने अभी तक यूज़ किया है उन नोट्स को आप बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं, उनको आप दोबारा फिर जो है रिवाइज़ करेंगे, ताकि आप इससे अधिक मार्क्स जो हैं, जो भी आपने अभी सोचा है 130, तो इससे भी अधिक मार्क्स जो हैं वो आपके नेक्स्ट एग्ज़ाम में आएँ। जिन बुक्स को मैंने आपको बताया था कि RBSC जो है वो बिल्कुल बेस है आपका, ठीक है, RBSC की जो यदि किसी बच्चे ने बुक पढ़ ली बहुत अच्छे तरीके से, तो यहाँ से एक सिंगल क्वेश्चन बाहर नहीं जाता है। NCERT के साथ में जो अभी rajasthan के जीके की बुक है 6 से 10 तक की मैंने आप लोगों को करवाई, आप खुद देख लीजिए, एग्ज़ाम आप देकर आए हो, सभी क्वेश्चन वहीं से पूछे गए थे। थोड़ा सा ज्योग्राफी में बच्चों ने बताया है कि 2-4 क्वेश्चन थोड़ा सा घुमाकर पूछ लिए गए थे, लेकिन जिन बच्चों के कंसेप्ट क्लियर हैं ज्योग्राफी में तो वो उनको भी बहुत अच्छे से करके आए हैं। तो ऐसा तो किसी बच्चे का कहना ही नहीं है कि 90 मार्क्स तो आ ही जाएंगे, सभी का कहना है 120 प्लस या 130 प्लस तो आ ही जाएंगे। तो यही चीज़ है, सिलेक्शन ऐसे ही बच्चों का होता है जो कि 90 मार्क्स की बात नहीं कर रहे हैं, अब भी अब भी इतनी मार्क्स की बात कर रहे हैं कि 130 प्लस 120 प्लस तो आ ही जाएंगे। तो सिलेक्शन ऐसे ही बच्चों का होता है।
जो कि बहुत अच्छे तरीके से उन बुक्स को फॉलो करते हैं जो अभी आपके स्कूल में चल रही है। ठीक है, चाहे आपके हिंदी की बात हो, इंग्लिश की बात हो, psychology की बात हो, यदि आप इन बुक्स को ही फॉलो करेंगे जो अभी स्कूल में चल रही है, जिनके आप टीचर बनोगे, उनको ही पढ़ के यदि आप एग्ज़ाम देते हो तो कहीं से भी जो है क्वेश्चन बाहर से नहीं आता है। यदि कोई बच्चा बोलता है ये क्वेश्चन बाहर से आया था, बाहर से कहाँ से आएगा? क्वेश्चन paper आपका इन्हीं बुक से बनाया जाता है। तो अच्छा हुआ आपका ये paper, तो सभी बच्चों का बहुत अच्छी बात है, आप ही की मेहनत है ये। हम लोग तो मेहनत करते हैं, साथ में आप लोग भी साथ देते हो। यदि आप लोग साथ नहीं दोगे तो कोई भी चीज़ जो है वो संभव नहीं हो पाती है। तो इसी तरीके से एक दो दिन जो है वो आप रेस्ट करिए और नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए जो है वो आप दोबारा से तैयार हो जाइए, क्योंकि नेक्स्ट जो एग्ज़ाम होगा वो आप ये सोचिए कि उसमें आपको एक तो नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी, थोड़ा आपको करंट अफेयर जो है वह देखने को मिलेगा, एक और जो सब्जेक्ट जो कि सभी के लिए आएगा शैक्षिक रीति विज्ञान का, जो कि बिल्कुल अलग होगा, जो आपने पहले नहीं पढ़ा है, ये ऐड कर दिया गया है। तो इसी तरीके से यदि आप तैयारी करते रहेंगे, रेगुलरिटी जो है वो आप बनाए रखेंगे, तो आपको कोई नहीं रोक सकता जीवन में आगे बढ़ने से, सिलेक्शन लेने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। जो बच्चे second grade की तैयारी कर रहे हैं, second grade की करते रहिए, ठीक है। थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम जो है वह भी आपका निकल जाएगा। second grade की तैयारी करते करते आपका थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम भी निकल जाएगा। इस बात को जो है वो आप मानकर चलिए, ठीक है। बुक्स वही रहती हैं। जो भी नोट्स आप लोगों ने learn with dritiman से आप लोगों ने परचेज़ किए हैं, इनको बिल्कुल भी जो है इधर उधर ना रखें, इनको बार बार रिवाइज़ करें। अभी सिलेबस जो है वह अच्छे तरीके से नहीं आया है थर्ड ग्रेड का, second grade के बच्चों का आ गया है, तो सिलेबस जो है वो भी करवा दिया गया है। कुछ जो है ज्योग्राफी में बाकी है बस, इसके अलावा करंट अफेयर बाकी है, बाकी जो है वो कंप्लीट हो चुका है आपका, आप उनको पढ़ना स्टार्ट करिए। और देखिए थर्ड ग्रेड के लिए सिलेबस जो है कंप्लीट जब आ जाएगा तब हम जो है उसकी बात करेंगे। लेकिन आप लोगों को free नहीं बैठना है, आपको क्या करना है, जो भी नोट्स आपको अभी REET के लिए प्रोवाइड कराए गए थे, जो भी आपने परचेज़ किए हैं, उनको आप पढ़िए, क्योंकि बार-बार पढ़ने पर ही जो है वो चीज़ें बहुत अच्छे से लंबे टाइम तक याद रहती हैं, वरना सारी मेहनत जो है वो बेकार चली जाएगी। तो बिल्कुल सटीक बात जो है वो मैं आपको हमेशा से बताती आई हूँ, और जो बच्चे फॉलो करते हैं वो खुद देखिएगा, बच्चों ने सिलेक्शन पाया भी है और पाएंगे भी।
क्योंकि जो बच्चा जो है सही चीज़ को फॉलो करता है, सही दिशा में चलता है और रेगुलर काम करता है, तो उसको कोई भी नहीं रोक सकता है सिलेक्शन से। सिलेक्शन ही नहीं, जीवन में कोई भी काम आप करें, यदि आप बड़ी शिद्दत से करते हैं तो आपका वो काम जो है वो पूरा होता ही है। तो इसी तरीके से एक दो दिन जो है वो आप रेस्ट करिए और क्वेश्चन paper तो आपको नहीं मिला है, लेकिन आंसर की का वेट करिए। तो जब आपका रिज़ल्ट जो है बहुत अच्छा आने लग जाएगा तो आपको भी ये चीज़ महसूस होगी कि हाँ वाकई जो है हम लोग वही चीज़ पढ़ रहे हैं जो कि हमको पढ़नी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बहुत सारा जो है मैटर जो है वो आप लोग लेकर बैठे रहें, ये भी पढ़ना है वो भी पढ़ना है, और केवल पूछा वही जा रहा है जहाँ से क्वेश्चन paper बनता है। तो केवल वही चीज़ पढ़िए, इधर उधर की बातों में ना भटकिए। तो इसी तरीके से आगे भी मेहनत करते रहिए और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि डेढ़ सौ में से कितने क्वेश्चन जो हैं वो आप बिल्कुल सही करके आए हैं, क्योंकि जो बच्चा क्वेश्चन करके आए हैं उनको पता होगा कि हमारे मार्क्स इतने तो ज़रूर आएंगे ही। ठीक है, तो इसी तरीके से मिलते हैं मेहनत के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.